How to transfer data from PC and laptop to iPhone. Yes guys, if you want to transfer data, यदि आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं अपनी media files, files, everything from PC and laptop to iPhone, then you can do. तो इसके लिए दोस्तों आप अपनी सभी टाइप्स के डेटा को ला सकते हैं। जस्ट एग्जांपल आपके पास बिग फाइल्स हैं, बड़ी वीडियोस हैं या फिर किसी भी तरीके की डॉक्यूमेंट्स हैं, everything you can transfer, right. तो सबसे बेस्ट वे है कि आप इस वीडियो को एंड तक देखें, आपको काफ़ी सही लगेगा ये तरीका कि कैसे आप अपने डेटा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, इंक्लूड एवरीथिंग, फ़ोटो, वीडियो जो भी है from Windows and laptop to iPhone, right. तो इसके लिए आपको क्या करना है, जस्ट नॉर्मली इस वीडियो को एंड तक देखें। तो यहाँ पे हम एक सॉफ्टवेयर को यूज़ करेंगे जो कि आपको प्रोवाइड किया जाता है फ़ोन टूल। जस्ट ये तो है, आपको link description box and comment box में मिल जाएगा, आप इसको डाउनलोड करें। तो पहले हम यहाँ पे सीखेंगे कि क्या-क्या आप इसकी मदद से कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पे जो है आप इस सॉफ्टवेयर की मदद से मल्टीपल टास्किंग कर सकते हैं। जस्ट एग्जांपल आप व्हाट्सएप का डेटा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, चैट बैकअप लेना चाहते हैं, या फिर iPhone to iPhone data transfer करना चाहते हैं, iPhone to PC, PC to iPhone, Android to iPhone, iPhone to Android, everything. Yes, ये आप सब कर सकते हैं। और इस आप सभी रिव्यू देख सकते हैं यहाँ पे टोटल जो है आप ये सब टास्किंग कर सकते हैं। Why Fonetool is your best choice. तो गाइस यहाँ पे जो है 14 ईयर प्लस, यस यहाँ पे 14 सालों का जो है ज़्यादा एक्सपीरियंस है यहाँ पे इस सॉफ्टवेयर को यूज़ करते हुए हो गया है। 3 मिलियन से भी ज़्यादा यहाँ पे ट्रस्टेड जो है इसके यूज़र्स हैं और काफ़ी सारी जो है इसकी बेस्ट चीज़ें जो हैं आपको देखने को मिलेंगी। तो आप फ्री डाउनलोड पे क्लिक करके विंडो में आप डाउनलोड कर लें। तो जैसे ही आप इसको डाउनलोड कर लेते हैं, हम यहाँ पे इसको करते हैं लॉन्च। ऑलराइट गाइस, तो यहाँ पे हमारा जो सॉफ्टवेयर है वो रेडी होने वाला है। तो आप इसको अपने Laptop एंड पीसी में इस तरीके से डाउनलोड करने के बाद लॉन्च करेंगे फ़ोन टूल। तो अभी आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस मिल जाता है। अब आप अपने iPhone को लाइटनिंग केबल की मदद से कनेक्ट करेंगे और ये सपोर्टेड है लेटेस्ट वर्जन iOS 17 and 18 also. तो आप इसको इस तरीके से अनलॉक कर दें, राइट गाइस। तो यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट फंक्शन देखने को मिलेंगे। सबसे पहले हम जाएंगे डिवाइस पे। डिवाइस पे आपको जो है अपने डिवाइस की इन्फॉर्मेशन मिल जाती है और यहाँ पे हॉट फीचर्स में जाके आप देख सकते हैं, ट्रांसफ़र कर सकते हैं data iPhone to PC, PC to iPhone, iPhone to iPhone, Android to iPhone, even selective data भी आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं, बैकअप ले सकते हैं। और दूसरे नंबर पे आपको देखने को मिल जाता है, यहाँ से आप, अ, सेलेक्टिव बैकअप कर सकते हैं। जस्ट एग्जांपल आप अपने iPhone का बैकअप लेना चाहते हैं वो भी आप कर सकते हैं। जस्ट एग्जांपल आप photos, music, everything, right. Next आपको देखने को मिल जाती है यहाँ पे ट्रांसफ़र, सेलेक्ट ट्रांसफ़र मोड। तो यहाँ से आपको तीन टाइप्स देखने को मिलती हैं। तो अभी हम यहाँ पे सीखेंगे कैसे PC to iPhone data transfer करेंगे और इसी के साथ साथ iPhone टू iPhone भी कर सकते हैं और iPhone टू पीसी। वेल, सबसे पहले हम यहाँ पे थोड़े से और फीचर्स के बारे में जानेंगे इसके, ताकि हम बाद में आपको बताएं कैसे आप ट्रांसफ़र करेंगे डेटा। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है सेलेक्ट बैकअप मोड, आप बैकअप भी ले सकते हैं, आप फुल बैकअप ले सकते हैं एंड यहाँ पे आप सेलेक्टिव बैकअप भी ले सकते हैं। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ऑलराइट गाइस, तो यही नहीं, इवन आप अपनी व्हाट्सअप का भी बैकअप ले सकते हैं।
आपको यहाँ पे जाना है व्हाट्सअप ट्रांसफ़र पे। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो है बैकअप व्हाट्सअप देखने को मिल जाता है ट्रांसफ़र व्हाट्सअप। तो यहाँ पे अगर आप बैकअप लेना चाहते हैं व्हाट्सअप का डेटा तो भी ले सकते हैं। यदि आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं iPhone टू एंड्रॉयड व्हाट्सअप तो भी आप कर सकते हैं। बैकअप लेने के लिए आप सभी प्रकार की डेटा को इनेबल कर दें एंड जस्ट बैकअप ले लें। इसको रीस्टार्ट भी कर सकते हैं और अपने दूसरे iPhone में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं इस डेटा को व्हाट्सअप के, राइट। तो काफ़ी यूज़फुल है। अब नेक्स्ट का बात करेंगे दोस्तों कि कैसे आप सभी अपना जो है डेटा ट्रांसफ़र करेंगे या फिर कहने की Laptop से जो है अपने iPhone में डेटा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं, राइट।
PC to iPhone यहाँ पे PC to laptop या फिर कह लें कि।
तो यहाँ पे जो है और भी देख लेते हैं। फुल बैकअप में जाएंगे तो आपका डेटा यहाँ पे बैकअप हो जाता है। काफ़ी सारे फीचर्स हैं, तो मैंने यहाँ पे आपको सभी फीचर्स के बारे में बता दिया है। अब हम यहाँ पे डिटेल में जानेंगे कि कैसे आप अपना डेटा ट्रांसफ़र करेंगे यदि आप Laptop या फिर PC से ट्रांसफ़र करना चाहते हैं iPhone में डेटा, राइट। तो हम यहाँ पे जाते हैं सेलेक्ट ट्रांसफ़र मोड में, तो आपको एक सेंटर में ऑप्शन मिलेगी PC to iPhone, right. तो इसको आप सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपको देखने को मिल जाती है इस तरीके से iPhone का नेम। आपको सेंटर में एक ड्रैग टू फाइल यानी कि ड्रैग करके आप फाइल्स को ला सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये डायरेक्टली आपकी डाउनलोड एंड जहाँ पे भी आपने अपनी डॉक्यूमेंट्स या फिर फाइल्स को सेव किया हुआ है, रखा हुआ है, तो आप उसको डायरेक्टली सिलेक्ट करके ट्रांसफ़र पे क्लिक करके अपने iPhone को अपने iPhone में डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं, राइट। तो हमने यहाँ पे कुछ फाइल्स को सिलेक्ट कर दिया है, फोटोज़, वीडियोज़ को। अब यहाँ पे हम ट्रांसफ़र पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप ट्रांसफ़र पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगी। आप स्कैन करके इनकी एप्लीकेशन यानी कि आप ऐप स्टोर पे जाके इनकी एप्लीकेशन को डाउनलोड करके स्कैन करके डायरेक्टली भी कर सकते हैं। अगर नहीं तो आप डायरेक्टली ट्रांसफ़र पे भी क्लिक कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे ट्रांसफ़र डायरेक्टली फोटो पे क्लिक करेंगे और जस्ट विद इन अ सेकेंड्स में आपकी फाइल्स ट्रांसफ़र हो जाएंगी। तो यहाँ पे आप जो है इनकी एप्लीकेशन को भी यूज़ कर सकते हैं। तो बाय the way ये जो है सबसे ज़्यादा इफेक्टिव है। आप इसके ऊपर ओके पे क्लिक करें एंड यहाँ पे विद इन अ सेकेंड्स आपकी सभी photos, videos, even large videos transfer हो जाएंगी विद इन अ सेकेंड्स। मैं आपको शो कर देता हूँ, आप सभी चेकआउट कर सकते हैं। कैमरा रोल में मेरी जो है वीडियोस आ चुकी हैं काफ़ी लार्ज एंड हाई क्वालिटी की। और यहाँ पे अब मैं आपको एक और ऑप्शन बताना चाहूँगा। जस्ट एग्जाम्पल आप सेलेक्ट करें और हमने कुछ वीडियोस को सेलेक्ट कर लिया है, राइट। तो आप ट्रांसफ़र पे क्लिक करेंगे और अगर आप इनकी एप्लीकेशन का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। इसके लिए मैं आपको शो कर देता हूँ। जस्ट एग्जाम्पल आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे फाइल्स को और सेलेक्ट करने के बाद जब आपसे पूछा जाता है कि आप डायरेक्टली ट्रांसफ़र करना चाहते हैं या फिर स्कैन करके, तो आपको यहाँ पे मैं स्कैन वाला प्रोसेस भी बता देता हूँ। तो इसके लिए आपको अपने इस iPhone पे जाना है और यहाँ पे ऐप स्टोर पे इनकी एक ऑफिशियली एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है जो कि इनकी ऑफिशियली है। मैं आपको शो कर देता हूँ Fonetool, यस। तो आप ऐप स्टोर को ओपन करें, होने के बाद यहाँ पे आपको इसको डाउनलोड कर लेना है। यहाँ आप इसको लॉन्च करेंगे iPhone में एंड इसको इस तरीके से सभी परमिशन को अलाउ कर दें। उसके बाद दोस्तों आपकी विद इन सेकेंड्स में फ़ोटो वीडियो ट्रांसफ़र हो जाएंगे, इवन वायरलेसली भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम इसको बैक करते हैं और राइट, तो यहाँ पे हमारी फ़ोटोज़ वीडियोस ट्रांसफ़र हो चुकी हैं। अब बैक करने के बाद आपको दिखाना चाहूँगा दोस्तों इस सॉफ्टवेयर के बारे में। काफ़ी अमेजिंग सी चीज़ें हैं इस सॉफ्टवेयर के अंदर। तो आप इसको इस तरीके से यूज़ करेंगे यदि आप ट्रांसफ़र करना चाह रहे थे Laptop या फिर PC से डेटा iPhone में, तो आप इसका डेफिनेटली इस्तेमाल करें। लिंक आपको description box and comment box में पिन देखने को मिल जाएगा। और रही बात, ये देख सकते हैं यहाँ पे जो है चौदह सालों से भी ज़्यादा इस कंपनी को काम करते हुए हो गया है। तीन मिलियन से भी ज़्यादा इसके ट्रस्टेड यूज़र हैं। 180 प्लस कंट्रीज़ में जो है ये एप्लीकेशन यूज़ की जा रही है। 225 से भी ज़्यादा इसके जो है एडिटर चॉइस है। तो बहुत ही सही रिव्यू हैं इस सॉफ्टवेयर के, तो आप इसको डेफिनेटली यूज़ करें। आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी। आज इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys.